नमस्कार welcome you world affairs. मैं prashant dhawan. Now पहली बार देखा गया है कि UN के resolution में प्रॉपरली Hindi का मेंशन किया गया और यहाँ पर आप देख पाओगे आर्टिकल है, यूनाइटेड नेशंस ने एक resolution अडॉप्ट कर दिया है ऑन मल्टी लिंगुअलिज्म और यहाँ पर Hindi का मेंशन था, उर्दू का भी मेंशन है, बंगाली का भी मेंशन है। और अब आप देखोगे कि UN जब वार्तालाप करता है दुनिया के साथ, काफ़ी डॉक्यूमेंट्स पब्लिश करता है, ये Hindi में भी पब्लिश किए जाएंगे। ये अपने आप में मैं कहूँगा एक India के लिए काफ़ी अच्छी न्यूज़ है, क्योंकि India ही इस resolution को स्पीयरहेड कर रहा था। तो डिस्कस करेंगे इस वीडियो में कि इस resolution का मतलब क्या होता है, बेसिकली अब होगा क्या, Hindi को किस तरीके से इंपॉर्टेंस दी जाएगी, ये India के लिए इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, बहुत कुछ आपको जानने को मिलेगा। मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा कि हाल ही में एक युद्धाभ्यास हुआ है खान क्वेस्ट के नाम से, खान क्वेस्ट। तो आपको बताना है कि ये मल्टीनेशनल पीस कीपिंग युद्धाभ्यास खान क्वेस्ट किस कंट्री ने ऑर्गेनाइज किया है। Option A Pakistan, option B Mongolia, option C Kazakhstan या फिर ऑप्शन डी इजराइल। भारतीय सेना ने भी यहाँ पर पार्टिसिपेट किया है। तो कमेंट सेक्शन में आंसर करो, सही आंसर आपको मिलेगा वीडियो के एंड में। नाउ जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि यूनाइटेड नेशंस में छह हैं ऑफिशियल लैंग्वेज। ये लैंग्वेजेस कौन कौन सी है? Arabic, Chinese, English, French, Russian, Spanish. Now काफी बार इस लिस्ट को देखकर लोग आलोचना करते हैं UN की और ये कहते हैं कि Hindi one of the most spoken languages in the world. वैसे आप अगर देखो तो दुनिया में बताया जाता है कि थर्ड या फोर्थ स्पॉट पे आपको Hindi मिलेगी in terms of native speakers. और अभी भी मैं आपको बता दूं कि Hindi के मान के चलते हैं कि सिर्फ 340 मिलियन नेटिव स्पीकर हैं। India की टोटल पॉपुलेशन कितनी है? 1.3 बिलियन। तो इवन दो India के कई स्टेट्स में जाकर आप Hindi में आराम से बातचीत कर सकते हो, काफी इजी रहेगा। यहाँ पर काउंट सिर्फ उन्हीं स्टेट्स को किया जाता है जहां पर लोग प्रॉपरली Hindi लिख सकते हैं, पढ़ सकते हैं और बोल सकते हैं। तो इसके हिसाब से आप अगर देखो तो चौंतीस करोड़ लोग Hindi बोलते हैं। और इस नंबर को भी आप अगर काउंट करो तो रशियन से दो गुना से भी ज्यादा लोग आपको मिलेंगे दुनिया में जो Hindi बोलते हैं। मगर प्रॉब्लम यह है कि जो ये ऑफिशियल लैंग्वेजेस हैं, यहाँ पर सबसे पहले तो कवर किया गया है उन कंट्रीज को जो परमानेंट मेंबर है at the UN Security Council. Russian Federation की भाषा रशियन यहाँ पे आ गई, फ्रांस की भाषा फ्रेंच आ गई, यूएस यूके इंग्लिश बोलते हैं, चाइनीज यहाँ पे है, और उसके बाद अरबिक और स्पेनिश को भी यहाँ पर ऐड किया गया था। इवन दो आप अगर देखें तो अरबिक भाषा के उतने लैंग्वेज स्पीकर्स नहीं आपको मिलेंगे, मगर दुनिया में बहुत सारे देश हैं जहां पर छोटी छोटी आबादी है, उन सब कंट्रीज ने मिलकर अपनी लैंग्वेज को पुश दिया और अरबिक एक ऑफिशियल लैंग्वेज बन गई UN में। Hindi लैंग्वेज के साथ देखिए खराब बात ये हुई है कि India में ही Hindi लैंग्वेज को प्रॉपर तरीके से सपोर्ट मिला नहीं है कि पूरा देश मिलकर ही एक बार को Hindi के पीछे पुश करेगा और India की तरफ से एटलीस्ट एक तो ऑफिशियल लैंग्वेज आएगी यूनाइटेड नेशंस में। नाउ जो करंट गवर्नमेंट है इसने 2018 में एक मिशन लॉन्च किया था, मिशन Hindi at UN, और इसके अंदर कुछ तरक्की हुई है। कुछ तरक्की फॉर एग्जांपल हमने ये देखी है कि यूनाइटेड नेशंस ने 2018 में एक प्रॉपर ट्विटर पेज ओपन किया और जो भी डेवलपमेंट होती है यूनाइटेड नेशंस की, अब ये लोग Hindi में ट्वीट करते हैं। अब आप देख पाओगे ये है UN Hindi का ट्विटर अकाउंट और यहाँ पर आप देख पाएंगे बहुत सारे जो ये ट्वीट्स हैं अबाउट UN सारी आपको मिलेगी Hindi लैंग्वेज में। और देखो ये सब कर पाना भी एक छोटी उपलब्धि नहीं थी, क्योंकि India में जैसे मैंने आपको बताया काफ़ी बार क्वेश्चन रेस किए गए कि यूनाइटेड नेशंस में Hindi को प्रमोट करने का पर्पस क्या है। ये काफ़ी बार केरला, तमिलनाडु, साउथ की जो बाकी स्टेट्स हैं वहाँ के जो एमएलए हैं, एमपी हैं, उन्होंने पूछा। फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप देख पाओगे ये आर्टिकल है 2018 का, उसी टाइम जब UN ने ये सब स्टेप्स उठाए थे, थरूर साहब ने यहाँ पे क्वेश्चन किया था कि आपको मिलेगा क्या अगर Hindi ऑफिशियल लैंग्वेज बन जाएगी UN में। मगर क्लियरली करंट गवर्नमेंट का यहाँ पर यह मानना है कि एक बार Hindi को, India की एटलीस्ट एक लैंग्वेज को हम एक प्रॉपर ऑफिशियल दर्जा दिला दे UN में, उसके बाद India की जो परमानेंट मेंबरशिप का रास्ता है थोड़ा और आसान हो सकता है, India के जो क्रेडेंशियल्स हैं ये और इंप्रूव हो जाएंगे। और इसी मुहिम ने रिसेंटली India ने यूनाइटेड नेशंस की जनरल असेंबली में एक resolution पास करवाया। यहाँ पर यह लिखा है कि कई भाषाएं हैं, UN अब अपनी जो जानकारी है दुनिया भर में इन भाषाओं में देगा, जो भी डॉक्यूमेंट्स पब्लिश करेगा UN फॉर पब्लिक इन भाषाओं में भी पब्लिश होंगे। जो ऑफिशियल लैंग्वेजेस है UN की ये रहेंगी। यहाँ पे आप देख पाओगे लिखा हुआ है recalling that Arabic, Chinese, French, Russian, Spanish are both the official and working languages of the General Assembly. ये यहाँ पर अब ऐड कर रहे हैं कि अब जो नॉन ऑफिशियल लैंग्वेजेस है उनमें भी हम काम करेंगे। तो जो ये नॉन ऑफिशियल लैंग्वेजेस है कौन कौन सी है, एक तो पोर्टुगीज ऐड हो चुकी है नॉन ऑफिशियल में, उसके अलावा Hindi है, किस्वाहिली लैंग्वेज है यहाँ पर, ये तंजानिया में बोलते हैं, अफ्रीका की लैंग्वेज है। फिर पर्शियन, ईरान की लैंग्वेज, पर्शियन को भी यहाँ पर ऐड किया गया, बांग्ला, उर्दू, ये जो सारी लैंग्वेजेस हैं ये अब नॉन ऑफिशियल स्टेटस में आ चुकी हैं। और अगर यहाँ पे आप सोच रहे हैं कि Hindi के साथ साथ इन लैंग्वेजेस को क्यों ऐड किया दे, तो देखो India को अगर मान लीजिए कल को Hindi लैंग्वेज को एक ऑफिशियल लैंग्वेज का दर्जा दिलाना है तो उसके लिए यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली में वोटिंग करनी होगी और टू थर्ड मेजोरिटी India को चाहिए होगी। ये सब करने के लिए हमको बहुत से और कंट्रीज का सपोर्ट चाहिए होगा, अफ्रीकन कंट्रीज का सपोर्ट चाहिए होगा, इसलिए हम उनकी लैंग्वेज को जो इंपॉर्टेंस मिलनी चाहिए UN में वहां पे हेल्प कर रहे हैं। हमें ब्राजील का सपोर्ट चाहिए होगा, पोर्टुगल का सपोर्ट चाहिए होगा, इसलिए हम पोर्टुगीज को भी यहाँ पर प्रमोट करने में हेल्प करते हैं। तो ये एक लॉन्ग टर्म डिप्लोमेसी का प्रोजेक्ट है। रिसेंटली इसमें काफ़ी अच्छी तरक्की हुई है, फ्यूचर में आसार काफ़ी ब्राइट है कि Hindi को अपनी डिजर्व्ड जो एक जगह है UN ऑफिशियल लैंग्वेज की लिस्ट में ये ज़रूर मिलेगी अगर हम इसी तरीके से एफर्ट करते रहते हैं। और हाँ, मुझे यहाँ पर वैसे ये भी बोलना पड़ेगा कि ये जो अभी उपलब्धि है अभी के लिए फॉर द टाइम बीइंग, ये ना सिर्फ Hindi के लिए, उर्दू बांग्ला के लिए भी ये काफ़ी अच्छी न्यूज़ है, क्योंकि यहाँ पे आप देख पाओगे बंगाली में आर्टिकल है, बंगाली UN resolution में मेंशन करी गई। ये बंगाली स्पीकिंग लोगों के लिए बहुत अच्छी न्यूज़ है। बांग्लादेश में आप देखोगे लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं इस बात को लेकर, वहां पर हेडलाइन ये कह रही है कि बंगाली पहली बार UN के resolution में मेंशन करी गई है। So it is a good news for a lot of languages. Now वापस आते हैं अपने एमसीक्यू की तरफ के which country hosted the multinational peace keeping exercise ex Khan Quest 2022। तो सही उत्तर इसका हो गया Option B is the right answer. Mongolia ने होस्ट करी है ये एक्सरसाइज और इंडियन आर्मी के कंटीजेंट ने भी यहाँ पर किया है पार्टिसिपेट। याद रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट, लद्दाख स्काउट्स ने India को किया था रिप्रेजेंट एट खान क्वेस्ट 2022। एंड फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे UPSC, SSC bank, NEET, IIT, JEE, simply जाओ कमेंट सेक्शन में, यहाँ पे आपको लिंक मिलेंगे एग्जाम्स के और यहाँ पे Unacademy के कोर्सेज आप कर सकते हैं purchase with a flat 10% discount. तो फॉर एग्जांपल लेट्स से आपको प्रिपेयर करना है बैंक एग्जाम के लिए, तो क्लिक करिए यहाँ पर सब्सक्रिप्शन लिंक पर और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं bank exam course for a flat 10% discount. अगर आप 24 महीने का कोर्स परचेज करना चाहते हैं तो यहाँ पे जो रेट आपको दिख रहा है 375 रुपीज़ पर मंथ, ये पे करने की आवश्यकता नहीं है। सिंपली यहाँ पर कोड यूज करिए PD10 and the prices will just start falling. So use the code PD10 and save money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.